हाँ तो भाई कल्ट स्पोर्ट की तरफ से उनकी दो नई स्मार्ट वॉच लॉन्च होने वाली है, जिसमें कि एक का नाम होगा cult sports burn, then second का नाम होगा cult sports beats. भाई ये जो दो स्मार्ट वॉच है ना वो एक अच्छे फीचर्स और एक अच्छी प्राइस के साथ में आपको मिलेगी। आपको पता है कल्ट स्पोर्ट जो ब्रांड है वो कुछ और चीज बनाता है, लेकिन अब वो कुछ और चीजें बनाने लग गया है ना कि स्मार्ट वॉच भी आप वो बनाने लग गया है। तो इनकी दो नई स्मार्ट वॉच लॉन्च होने वाली है। फीचर्स एंड जो प्राइस है ना वो दोनों को ही काफी बढ़िया रखी गई है। सेम डेट को ये दोनों ही अवेलेबल होंगे एक मार्च को। जो प्राइस वगैरह है मैं आपको सारा कुछ बता दूंगा। दोनों स्मार्ट वॉच एक मार्च को अवेलेबल होगी फ्लिपकार्ट पर दिन में बारह बजे। लेना हो तो वहां से आप ले सकते हैं, लेकिन पहले फीचर्स जान लीजिए कि क्या क्या फीचर्स हमको यहाँ पर मिलेंगे। देखो भाई डिजाइन आपको यहाँ पर रेक्टेंगल शेप डिजाइन मिलेगी, जो कि मैं पहन रखा हूं वैसे डिजाइन आपको देखने मिलेगी। काफी अच्छी डिजाइन है, काफी बढ़िया। आपको यहाँ पर क्राउन बटन भी मिलेगा जो कि वर्किंग मिल रहा है। जो भी आपको यूज करना है क्राउन बटन से आप यूज कर सकते हैं। एंड मल्टीपल कलर चॉइस आपको मिल जाएगी, जो कलर आपको लेना है वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। अब अगर मैं बात करता हूं इनके डिस्प्ले की, तो भाई दोनों में आपको काफी बड़ा चेंज मिलेगा डिस्प्ले में। जो cult sports burn है उसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है वन पॉइंट सेवन इंचेस का, जो कि three sixty eight into four forty eight के पिक्सल रेजोल्यूशन के साथ में आपको मिलेगा। एंड जो cult sports beat है उसमें आपको एक बड़ा डिस्प्ले मिलता है one point eight five inches का, जो कि three twenty into three eighty six के पिक्सल रेजोल्यूशन के साथ में आपको मिलेगा। यहां पर कल्ट स्पोर्ट जो burn है उसमें एमोलेड मिल रहा है और इसमें आपको I P S display देखने मिल जाएगा। यानी कि दोनों में आपको डिस्प्ले में काफी बड़ा चेंज मिल रहा है और साइज में भी काफी बड़ा चेंज आपको मिलेगा। भाई जो प्राइस है ना उसमें भी चेंज आपको देखने मिलेगा। बाकी दोनों में मल्टीपल वॉच फेसेस आप चेंज कर सकते हो, जो पसंद आ रहा हो वो फोटो आप लगा सकते हो, खुद का फोटो लगाना है वो भी आप इसमें लगा सकते हो। हेल्थ फीचर्स आपको दोनों में एग्जैक्ट सेम ही देखने मिलेंगे। जो भी आप यूज करना चाहो, heart rate monitoring, sleep rate monitoring, breath mode, S P O two हो गया, वो सारा कुछ आप उसमें यूज कर सकते हो। और भाई इन दोनों को अगर आप अकेले एक अलग से सिंगल चीज में देखना चाहो कि भाई इस वॉच के क्या फीचर्स हैं, इस वॉच के क्या फीचर्स हैं, तो भाई मैंने अपना चैनल के नाम से एक वेबसाइट बना लिया है, जो कि आप जाकर देख सकते हैं। गूगल पर मैं आपको नाम साइड में मेंशन कर दूंगा, जिसमें कि आप इसको जाकर गूगल पर सर्च कर सकते हैं, मेरा वेबसाइट आ जाएगा। वहां पर जाके आप इन दोनों को एक अलग अलग तरीके से देख सकोगे, जिसमें कि मैंने अलग से बीट्स जो स्मार्ट वॉच है उसके अलग से फीचर्स बता रखे हैं, जो burn है उसके अलग से फीचर्स बता रखे हैं। सब कुछ आपको डिटेल वाइज मिलेगा, जिसको कि आप अच्छे से पढ़ सकते हो और अच्छे से समझ सकते हो कि कौन से स्मार्ट वॉच में हमको क्या क्या फीचर देखने मिलेंगे। बाकी अगर मैं बात करता हूं स्पोर्ट्स मोड की, तो भाई स्पोर्ट्स मोड में आपको थोड़ा बहुत चेंज मिलेगा, थोड़े कम ज्यादा स्पोर्ट्स मोड आपको मिलेंगे। भाई अभी जो टीजर आया है उसके अंदर बताया गया है कि स्पोर्ट्स मोड आपको अच्छे खासे यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो आप यूज करना चाहो वो आप यूज कर सकते हो। एंड गाइस अगर मैं बात करता हूँ स्मार्ट फीचर्स की, तो भाई सारे स्मार्ट फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि ब्लूटूथ कॉलिंग हो गया, यहाँ पर डायलिंग पैड आपको मिल जाएगा, रिसेंट कॉल आपको मिल जाएगा, कॉन्टेक्ट आप इसमें सेव कर सकते हो, कुछ गेम्स वगैरह आपको खेलना है तो वो भी आप इसमें खेल सकते हो। यानी कि सारी चीजें आपको देखने मिल जाएगी, कॉलिंग वगैरह सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। दोनों ही स्मार्ट वॉच में आपको I P sixty seven का वाटरप्रूफ रेजिस्टेंस मिल जाता है, जिससे कि जब भी आप इसमें रनिंग वगैरह करते हो, सेटिंग वगैरह होती है, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप जिम वगैरह के लिए भी इसको यूज कर पाओगे। I P sixty seven है, ठीक है, आपको यहाँ पर ठीक ठाक देखने मिल जाएगा। लेकिन भाई अगर मैं बात करता हूँ बैटरी बैकअप की, तो भाई वो भी आपको सेम ही मिलेगा, जो कि है सात दिन का। डिपेंड your users कि आप उसको किस तरीके से यूज कर रहे हो। हार्डली उस पर आपको लगभग दो से लेकर तीन दिन का बैकअप मिलेगा, जो कि ठीक है भाई। यहाँ पर आपको ब्लूटूथ कॉलिंग वाले स्मार्ट वॉच में इतना ही बैकअप मिलता है। अब बात आती है प्राइस की। देखो मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूं कि लॉन्च होगा एक तारीख को, एक मार्च को, वहां से फ्लिपकार्ट से आपको इसको बाय करना है। बाकी अगर मैं बात करता हूं प्राइस की, तो भाई जो जो cult sports burn है उसका जो प्राइस होगा वो होगा टू सेवन डबल नाइन की अट्ठाईस सौ रुपए। एंड जो दूसरा वाला स्मार्ट वॉच है बीट्स नाम करके, उसका जो प्राइस होगा वो होगा वन सेवन डबल नाइन की अट्ठारह सौ रुपए। दोनों में आपको ओनली फॉर हजार रुपए का ही डिफरेंस देखने मिलेगा, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। लेकिन भाई फीचर्स में भी इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। अगर आपको AMOLED display चाहिए तो आप बीट्स की तरफ जा सकते हो, सॉरी burn की तरफ जा सकते हो। अगर आपको नॉर्मल स्मार्ट वॉच देखना है यानी कि प्राइस वगैरह कम देखना है तो आप बीट्स की तरफ जा सकते हो, उसमें जो प्राइस है वो काफी कम आपको देखने मिल जाएगा। अब चॉइस आपके ऊपर है कि भाई आपको कौन सा लेना है। बाकी जो फीचर्स वगैरह है वो दोनों में आपको सेम मिलेंगे, डिजाइन वगैरह भी आपको सेम मिलेगी, साइज में थोड़ा बहुत फर्क आ सकता है। बाकी भाई इस वीडियो में बस इतना ही। नया स्मार्ट वॉच है, देखते हैं कैसा आता है कैसा नहीं आता। अगर अनबॉक्सिंग वीडियो चाहिए तो जरूर से बताना, और किसी के साथ में कंपेरिजन देखना हो तो भी जरूर से बताना। बाकी भाई इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।